अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें दंगल प्ले आइड अच्छा किया मौलिक तुने मैं तो डर रही थी कि तू काम बिगाड न दे लेकिन नहीं तूने तो काम बना दिया अब देखते हैं दस दिनों में वो कांजी फागेला हीरा तराशना कैसे सीखता है क्या तोड निकाला बिटा तुने यही तरीका है ऐसे लोगों से तोड रहने का और वैसे भी बात तेरी सच है ये गाहँ वाले गवार अनपड लोग क्या जाने ही रातराशना क्या होता है वही तो बात है तरुफई मैं तो बस इंतिजार कर रहा हूँ कि एक बार पपा एंटवर्प से वापस आ जाए उसके बाद मैं उनसे बात करूँगा समझाऊंगा उन्हें में कि भले ही इन लोगों ने हमें अप़ी जमीन दी है लेकिन उसका मतलब ये तो नहीं न कि हम उने वो काम दे दे जिसके लोग लायक भी नहीं है और ऐसा करके अपना खुद का नुकसान करा ले सही कहा तुने बटा ये बारवटिया नहीं हमारे लिए कुछ कर सकता है नहीं किसानों के लिए इसे तो सिर्फ जीन आता है चेल में सटनी के लायक है ये करवे मुझे दुश्पे बिटा अरे वबार मेरी गुडिया बहुत अच्छी लग रही है बहुत सुन्दर लग रही है थांक्स नानी नानी मैं तो अच्छी लग रही हूँ पर सन तो कैसे लग रही होगी बिरवा ने का है कि मुझे सुन्दर लगना है वहाँ उसके दोस्तों की माई आएंगी वो सब सुन्दर लगेगी तो मुझे भी अच्छे लगना है कैसी लग रही हूँ मैं? बहुत सुन्दर बहुत अच्छी लग रही हूँ पता है मेरे गाउब में इतना सुन्दर आज तक कोई भी नहीं पुता लेकिन कुछ तयादा तो नहीं होगे न? आरे नहीं बिल्कुल नहीं बहुत अच्छी लग रही हूँ अच्छा आप मैं चलती हूँ मुझे सबजी बनानी है संतू तयार हो गए तुम? हाँ मैं तयार हूँ ये क्या हुलिया बना रखा है? और ये क्या पहना है? तुम ऐसे चलोगी मेरे फ्रेंड के बोर्दे पार्टी में क्यों? अच्छी नहीं लगरी मैं ये सारी तो मालिक ने दिये मुझे सारी तो अच्छी है पर संदू को मैं तयार करती हूँ लेकिन बाँ मैं तयार हूँ अब इरवा तुमने भेट ले लिये ना तुम इचलो नानी तु जानवार मैंने कहा ना तुझे जा अपने तन्तू हाँ ना जी और तुमने ये काम वसुधा को सौंद दिया नीसासा नीरेरिनी माम्मा कर दिया नानी ने क्या बात है अब देखना सारी फ्रेंस की ममी किसाब ने मेरी ममी का क्या वट होगा वसुदा कहां रह गई वो आनई वाली थी कि सुरेखा मासी का फोन आ गया उनसे बात करने लगी आच्छा हाँ हाँ सच को संतु इतने सालों तक वसुदा ने मुझे तंग किया है मगर आज उसने वो काम करके दिखाया है कि मैं सब कुछ बूल गया बहुत अच्छे से तैयार किया है तुझा हमेशा इसे ही रहना ये धर्मराज ने खाड़ी दी है ना ची धर्मराज के सामने ऐसे ही पेहन ओड़के रहना अच्छा लगता है कभी कबार विर्वा कहां जाने कि तैयारी होरही है अरे ये तो देखो बंठन के पूरी हिरोईन बन गई है कहा जा रही है तेरे गाव में क्या त्योर है क्या ए आखे मत दिका समझी न जो पूछा है न उसका जवाब दे पीन भाव बिर्वा के दोस्ट का जनन दिन है न मैं बिर्वा के साथ बहीं चाहरी हूँ अच्छा तो तू इसे लेके जा रही है मैंने मना किया था पता है न अब तू इतनी बड़ी होगी अपने निरने खुट लेगी हां मेरे निरने के आगे जाएगी तू तरू तूने बिर्वा को मना इस ये किया था कि वो अकली जा रही थी लेकिन अब वो उसकी मा के साथ जा रही है ना जाने दे उससे पर बापूज जा बड़े जा चलो ना संतू देर हो रही है क्या बापूजी ये गवार को क्यो बेजा आपने बिर्वा के साथ ये कीचर का कमल वहां क्या गुल खिलाएगा पता नहीं वहां बड़े बड़े लोग आएंगे इसे अंग्रेजी तक बोलना नहीं आता थंकू थंकू केती रहती है ना काट देगी बिर्वाकी ना कट जाएगे अगर थंकू बोलोगी तो मतलब देखो संतू आज तुम बहुत सुंदर लग रही हो लोग तुम्हें देखके ब्यूटिफू करेंगे और तुम क्या कहोगी बोलो थंकू वह तो थंकू नहीं थैंक्स बोलो कहो थैंक्स वेरी गुड और हाँ अब बोलो हाव आर यू क्या है अब वो क्या है जब तुम किसी से मिलोगी न तुम्हें बोलना है हाव आर यू बोलो हाव हाव आर यू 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 वेरी गुड अच्छा बेरवा एक बात बता ऐसे कौनसे दोसका जहनम दिन है जिसके या तुम जाने के लिए इतने उत्साही तो एसे ही दोस्त का बर्दे है ना बहुत अच्छा दोस्त है वो मेरा उसके बर्दे में नहीं जाओंगी तो कैसे चलेगा अब चलो यहां तु सब अच्छे अलग कपड़े पैंट करा है फिर तुम क्यों ऐसे मुझे सबसे अलग दिखना था और वैसे भी मुझे चडिशनल रेस बहुत पसंद गया अरे यह बिर्वा के साथ कुन है अरे बिर्वा की माह ने यह बड़े सुंदर लग रही है चलो उनसे मिलत यह चलो ना Hello Mrs. Mayamanshi How are you? You are looking so beautiful Thanks Hi बड़्वा Hi Parun अच्छा सुन तुने मेरे वो काम कर भी आना हाँ वो चिज़ जिस तक पहुचा ने थी मैंने पहुचा दी है पर अब आगे तू ही समान ठीक है पर तुने देखा उसे वो है कहाँ कर दो है ला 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 I love you too Birva Akshan I am sab तुम्हारा नीचे वेट कर रहा है चलो चलो जल्दी नीचे आओ Hey Akshan आगया Happy birthday Thank you Happy birthday Thank you Thank you Thank you Happy birthday Akshan Thank you Happy birthday Akshan Thank you Birva इसके लिए भी और उसके लिए भी आज तुम बहुत सुन्दर लग रही हो Thank you पतार मैंने चन्या चोली स्पेशली तुम्हारे लिए पहने है तुम्हें च्रडिशनल चन्या चोली पसंद है ना चलो मैं तुम्हें अपनी मम्मी से मिलवाती चलो संदू ये अक्षद है Happy birthday Thank you Akshan Akshan ये मेरी मम्मी है पर दोस्ट ज्यादा है इन्हें मैं नाम से बलाती हूं नमस्ते अंटी ये मेरी मा है चीते रहो अच्छा Akshan तुम्हारी मा का है अंटी जब भी घर में पाटी होती है ममी किचन में रहती है अब भी वही होंगी अब गेम शुरू करें हाँ चलो कौन सा गेम यहाँ पे हम खेलेंगी गेम तेजन वहाँ जाके बैठना मुझे यहाँ बैठना है ठीक है बिर्वा हम यहीं बैठ जाते हैं तो गाइस अब हम गेम स्टार्ट करते हैं इस गेम का नाम पासिंग दी पार्सल और इस पार्सल को आप पास करते रहना और जैसे ही म्यूजिक रुके और जिसके भी हाथ में अगर पार्सल है उससे वो करना होगा जो हम चाहेंगे और वो बाद में आउट होगा ओके लेट्स स्टार्ट दी म्यूजिक नहीं नहीं यह तो ट्रायल राउंड था गेम कैसे खेलते हैं यह समझाने के लिए रियल गेम तो अब शुरू होगा अज़े दुवारा से प्लीज इसका क्या करूँ मैं? इसमें जो लिखा होगा तभे करना होगा अरे यह पढ़ क्यों नहीं रही है? इसे देखती लगता है कि इसे पढ़ना नहीं आता है क्या? मिसिस माय वंजी अनपड है? मैं आप सब को एक बात बताना चाहती हूँ मुझे पढ़ना लिखना नहीं आता है पर मैं बहुत भागया शाली हूँ हमीशे मा अपनी बेटी को पढ़ा थी है लेकिन मिरवार ने मुझे पढ़ना लिखना नहीं सिखा रहा है अब मैं थोड़ा बढ़ सकती हूँ ममी को ये पानिश्मेंट मिली है कि उन्हें कवीता गानी है कवीता? पर परवा मुझे कोई कवीता नहीं आती कम ओन मिसिस माय मंशी, कवीता नहीं तो जो डोक्रूगा दीजिए मैं एक चांद आती जो मामी शाव मेरे खेमी वेना के साथ खाया करती थी आवरे वर्साथ, खेवरी वर्साथ, उनी उनी रोटली ने कारी लोनो शाख मुंगी, ये देखो, मालकी ने तुमारे लिए क्या भेजा है? गोल पापड़ी नाना जी, देखें, संतु मेरे ने अमारे लिए गोल पापड़ी भेजी और आप फटा फट अपना काम खतम कीजिये न ये क्या आपने अभी तब खाना ने खाया? फटा फट अपना काम कीजिये और खान लीजिये खाना इस काम के लिए बहुत धीराज और तपस्या की आवशेक्टा होती है और काका क्या ही तपस्या सिखने के लिए तो आपके बास आए हूँ अरे कान जी आओ आओ आँ चलो मुंगी अचानक यहां और यह हीरे तराशने की बाद? आँ काका बात ही कुछ ऐसी हो गई अभी आज तक इस बारबटे ने बंदुग उठा है आज मजबूरी में यह हीरा पकड़ना पड़ रहा है हमेशा से बंदुग उठा के मैंने गरीबों की मदद किये और आज उनी लोगों के लिए आपको अपना गुरू बनाने आए हूँ मुझे दस दिन में हीरा तराशना सीखना है क्या? दस दिन में हीरे तराशना सीखना चाहते हो? यह इतना आसान नहीं है दस दिन में तो नामूंकिन है काका यह नामूंकिन शब मुझे बहुत पसब इसो मैंने हमेशा नीचा दिखाया इसी क्या बात है? क्या होगा बिटा? दर्मराज के बेटे ने मुझे चनौति देए काका और मेरिली बहुत जूरुआ होगया काका कि मैं ये चनौति पूरी करके दिखाओं मैं महनत कने को तयार है काका दिन रात महनत कर सकता हूँ मैं पर मुझे दस दिन में हीरे तराशना सीखना है समस्ता हूं तुम्हारी बात तुम किसान खेड़ुदों के भले के लिए सब करना चाहते हो जिसके इस काम के लिए तो बरसों की तबस्या चाहिए दस दिन जो यह कैसे सीख सकते हो तो काका यह काम मुझे दस दिन के अंदर ही सीखना होगा के लिए जाम गमबाडे किसानों के लिए इनके बच्चों के लिए उनके घर के लिए उनके रोजी रोटी के लिए खिला जाओ। कर्लाला.. कहां छलेगे ये पिर्वा? क्या वांटी? कुछ्छाइए! हाँ, वो फिर्वा कई दिखाई नहीं दे रही आंटी मैंने उसे इस खमरे के तरफ जाते हुए देखा शायद वो वो दान्स के लिए तयार होने गई होगी कौनसा दान्स आंटी? वही डान्स जिसकी तयारी तुम लोग इतने दिन से कर रहे थे इस स्कूल के बाद भी तुम लोग मिलते थे ना उसे के लिए अक्षद के जैनल दिन के लिए उसे वो क्या कहते है सपाइस देना था ना तुम लोग को ऐसा तो कुछ नहीं आंटी किसने कह आपको? बिर्वा ने आंटी, ऐसा कोई डान्स नहीं होने वाला बिर्वा आपको अल्लू बना रही है वो ऐसा ही करती है वो मेरे फ्रेंड के बर्दे पार्टी है ना उसके लिए हमने सप्राइस ग्रांस प्रांस प्रांस की है उसी के लिए गई थी वो ने मुझ से जूट का? मैं तो अब तक समझ रही थी कि वो मुझ से सच कह रही है आपके पिरवा इसा कर पूरी है उसके पूर में इसा क्या चल रहा है बता ना, तुम अचे क्या बिखाने के लिए आपलाया बता दा हूँ, परले अपनी आखे दो बंद करो क्यों? मैंने फिल्मस में देखा है जब भी को हीरो, हीरोन को कुछ देता है तो पहले वो उसे अपनी आखे बंद करने के लिए कहता है इसलिए तुम भी अपनी आखे बंद करो प्लीज ओके, कर ली, अब? अब अब अपनी आखे करो अब अपनी आखे खोल सकती हो ये रिटन गिफ एस्पेशली तुम्हारे लिए किसी को बता ना मता थांक्यू सो मच पर तुमने देखा मैं तुम्हारे ले क्या लाए मुझे टाइम में नहीं मिला लेकिन तुमने दिया तो अच्छा ही होगा न क्योंकि तुम मेरी चॉइस के बारे में सबसे अच्छे से जानती हो है न? वो तो है पर मैं तो जरूर देखूँगी कि तुम मिलने क्या लाए So sweet! Thank you so much! ऐसो thank you नहीं कहते है मतलब तो कैसे करते है किस करके? क्या? करूना! थेको कोई भी निये! प्लीज! अब ही डाउनलोड करें डंगल प्ले आड़ मतलब चक्या क्या द। नहीं सटो प्लीज ढौना चक्या झाल झाल